ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। नारद पुराण में वर्णन है कि सूजी के महाराज के चरणों में बैठकर सौनक जी पूछ रहे हैं कि यदि अज्ञात में लोगों से पाप हो जाए तो क्या ऐसी भी कोई अग्नि है जो अनजाने में हुए पाप को समूल जलाकर राख कर दे? यदि है तो कृपा करके बताइए। राजा मानधाता ने यह प्रश्न गुरुदेव वशिष्ठ से पूछा है। तो नारद पुराण में वर्णित बात को वशिष्ठ जी कहते हैं कि राजन, मैं ऐसी अग्नि का नाम बताता हूँ जो सूखे और गीले दोनों को जलाकर राख कर दे, अर्थात चाहे जानकर अपराध हो गया हो या अनजाने में अपराध हो गया हो। उस अग्नि का नाम है एकादशी। लिखने लायक बात है, एकादशी का जो व्रत करते हैं उनके सौ जन्मों के पाप जलकर राख हो जाते हैं। कितना भी बड़ा पाप हो, एकादशी व्रत करने का जो पुण्य मिलता है वो सौ जन्मों के पापों को जलाने का काम एकादशी का व्रत करता है। नारद पुराण में वर्णन किया गया है कि एकादशी के कई नाम हैं, जैसे ग्यारस, हरिवासर, विष्णुवार, हरिप्रिया, विष्णुप्रिया। ये सब नाम नारद पुराण के अंतर्गत एकादशी के दिए गए हैं। नारद पुराण में वर्णित है कि भगवान नारायण को अति प्रसन्न करने के लिए एकादशी से बढ़कर और कोई दूसरा व्रत नहीं। नारायण के व्रतों में एकादशी सर्वोच्च है। नारद पुराण यहाँ तक वर्णित करता है कि एकादशी व्रत करने वाला व्यक्ति विमान में बैठकर नहीं जाता, एकादशी करने वाला व्यक्ति उड़न खटोला में बैठकर नहीं जाता, एकादशी व्रत करने वाले मनुष्य को भगवान के पार्षद भी लेकर नहीं जाते। नारद पुराण में लिखा है कि एकादशी व्रत करने वाले लोगों के लिए स्वयं नारायण गरुड़ को लेकर आते हैं और वे लोग गरुड़ की पीठ पर बैठकर भगवान के साथ बैकुंठ जाते हैं। यदि ईश्वर आपको इतनी क्षमता दे कि आप अन्न छोड़ सके तो इसी चातुर्मास से आप एकादशी का व्रत शुरू कर दीजिए। नारद पुराण में वर्णित है कि आठ वर्ष से लेकर पचासी साल तक की उम्र तक ये व्रत रखा जा सकता है। व्यक्ति ग्यारह जगहों से पाप कर बैठता है, पांच कर्मेंद्रियों से, पांच ज्ञानेंद्रियों से और एक मन से। जो ग्यारह तत्वों से पाप हुए हैं उन पापों से छुटकारा पाने के लिए प्रायश्चित है एकादशी। यहाँ तक कि जिसने ब्राह्मण को भी मारा है, ब्रह्म हत्यारा है, वो भी एकादशी व्रत करे तो उसे पाप से मुक्त हो जाता है। नारद पुराण में वर्णन है कि यदि एकादशी का व्रत यदि किसी ने एक वर्ष कर लिया तो उसके इस जन्म के पाप जलकर खाक हो जाते हैं। यदि किसी ने तीन वर्ष कर लिया तो उसके सात जन्म के पाप जलकर खाक हो जाते हैं। यदि किसी ने ग्यारह वर्ष एकादशी का व्रत कर लिया तो उसके सौ जन्म के पाप समाप्त हो जाते हैं। ये है एकादशी की महिमा। इसमें वर्णन है कि एकादशी का व्रत यदि ठीक से कर लिया जाए तो बुढ़ापे में बीमारी नहीं आएगी, आदमी रोग के साथ मौत को प्राप्त नहीं होगा। इसलिए एकादशी को स्वर्ग देने वाली एकादशी कहा गया है, जो धरती पर राजसत्ता देगी। जिन बेटी को संतान नहीं प्राप्त हो रही है वो इसी ग्रंथ में लिखा है कि एकादशी के दिन हरिवंश पुराण की कथा को पढ़ें या सुनें, निश्चित रूप से उनकी वंश वृद्धि होगी। नारद पुराण में वर्णन किया गया है कि घर में जो लोग इतने वृद्ध हैं कि किसी भी तीर्थ में नहीं जा सकते, गंगा स्नान को नहीं जा सकते, गया जी नहीं जा सकते, काशी नहीं जा सकते, पुष्कर नहीं जा सकते, देविका नदी में नहीं जा सकती, यदि ऐसे में वृद्ध एकादशी व्रत कर लेते हैं तो उनको संपूर्ण तीर्थ यात्रा करने का फल प्राप्त हो जाता है। इतनी बड़ी महिमा है एकादशी की। इसमें तो यहाँ तक वर्णन किया गया है कि जो अधिक वृद्ध हैं, अन्न के बिना व्रत नहीं कर सकते या मधुमेह जैसी कोई बीमारी है तो वे 26 बार 26 एकादशी का नाम उच्चारण कर लें या 108 बार 26 एकादशियों का नाम जाप कर लें तो एकादशी व्रत करने का फल उनको प्राप्त हो जाएगा। बस तामसिक भोजन, लहसुन, प्याज, मदिरा ये सब मत वगैरह लीजिएगा बस।
अन्न में आप कुछ भी ले सकते हैं। जो व्रत हैं, व्रत नहीं कर सकती, ये उनके लिए बताया गया है। अभी जो मुझे सुन रहे हैं वे जिन्होंने एकादशी का व्रत कर लिया है या फिर कर रहे हैं या फिर ये सुनकर करने वाले हैं, समझ लेना कि भगवान की कृपा है आप पर, क्योंकि नारद पुराण में लिखा है कि जब तक नारायण की कृपा नहीं होगी, एकादशी महारानी की कृपा नहीं होगी, तब तक कोई भी मनुष्य एकादशी का व्रत नहीं कर सकता। जैसे राधा रानी की जब तक कृपा ना हो तब तक कोई भी बंदा या बंदी वृंदावन नहीं जा सकता। अगर आप में से कोई वृंदावन गया है या निवास कर रहा है तो उसके ऊपर राधा रानी की कृपा है। ठीक वैसे जो एकादशी का व्रत कर रहे हैं वो समझ लें कि उनके ऊपर भगवान नारायण के साथ साथ एकादशी मैया की असीम कृपा है कि वे एकादशी का व्रत कर रहे हैं। इस पुराण में लिखा है कि एकादशी व्रत करने वाले की यदि व्रत रहते ही मृत्यु हो जाती है तो भी वो वैकुंठ जाता है। एकादशी व्रत में दिन में सोया नहीं जाता, लेकिन जो एकादशी व्रत के दिन बारह बजे तक जागरण कर ले, मंत्र जाप कर लेता है तो कितना भी बड़ा पाप हो गया वो सब समाप्त हो जाता है। सब छोड़िए, इसमें यह भी वर्णन किया गया है कि भगवान स्वयं नारायण एकादशी का व्रत करते हैं, इसलिए बहुत समझदार लोग एकादशी के दिन अन्न का भोग नारायण को नहीं लगाते। यहाँ तक कि स्वयं तुलसी माता एकादशी का व्रत करती हैं। स्वयं देवता जब एकादशी का व्रत करते हैं तो मनुष्य को भी करना चाहिए। कितना सुंदर लिखा है कि हो सके तो एकादशी के दिन पीत वस्त्र यानी पीला वस्त्र पहनकर भगवान नारायण की पूजा करें तो ये व्रत अपने आप में बहुत ज़्यादा प्रभावशाली होगा। इसलिए कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष दोनों एकादशी का व्रत करना चाहिए। नारद पुराण में बहुत सुंदर बात कही गई है कि जिन बेटियों ने विवाह से पहले एकादशी का व्रत किया है, विवाह के तत्पश्चात जब वो गृहस्थ सीढ़ी पर पांव रखती हैं तो उनके उदर में पलने वाली संतान कभी समाप्त नहीं होती और वो माँ और बच्चा दोनों सुरक्षित रहते हैं। ये एकादशी की महिमा है। बोलो एकादशी मैया की जय।